बिर्यानी एक ऐसा खाद्यपदार्थ जिसके बारे में बात करते ही अक्सर लोगों का दिमाग सीधे तोर पर नॉन्वेज की तरफ सोचने लगता है लेकिन गौलिर के बललब भवन के पास एक ऐसा स्टॉलस नचालक है जहां पर बिर्यानी वेज बिर्यानी की रूप में रिलती है जिस से नौन वेज का कोई नाता नहीं है और यहा बिर्यानी कंडे पर और लकडी पर तयार की जाती है जिससे इसका स्वाव भी बेहद निराला है और गॉलर के हर वर्ग के लोग इस बिर्यानी को पसंद भी करते हैं इस बिर्यानी को बेशने वाले को बाबू लहार के नाम से लोग जानते हैं आईए जानते हैं उनके बारे में कि उनकी बिर्यानी क्यों इतनी फेमस है और लोग उन्हें बाबू लुहार के नाम से क्यों जानते हैं जो की बहुत अरिक फेमस हो चुके हैं चाहता है वहीं होता है आपके बिर्यानी बहुत फेमाद है शहर के शार मैंने चालू करा दा सुदू में दोगलों बनागे बैठा था साब जी आज मेरे बावु लॉड़ने देगी बच्चा पाला था जानवर फिलिम में मैंना 400 परिवार पलबादी है 400 परिवार के तूले जलना है क्या बाद है हूं अउनका कहना खोता है कि इनकी बिर्यानी तो लजीज है ही लेकिन उससे भी लजीज है इनकी लच्छेदार बातें जो की लोगों का इंट्रेटेन भी करती हैं और उसी बातों के स्वाद में लोग एक की बजाए दो प्लेट कप खा जाते हैं पता ही नहीं चलता बिर्यानी बेहत फेमस होने का कारण बाबू लोहार की लच्छेदार बातें में हैं कितने साल हो गहाएं मेरे थाप काम करता थेले में तो में क्या है थेला अगया मेरा काम करने लगा मेरे को तरह शाल हो गया है अजो कितनी से हो जाती है जुँए तो बढ़ोने किस तरह से यह पर किस तरह से तरह करते हैं तो उसके बाद मैं तयार करता हूं बाबु लुहार के यहां पिरियानी खाने वालों का कहना है कि जो विक्ति एक बार यहां पिरियानी खा लेता है वह दोबारा अपने आपको यहां आने से नहीं रोक पाता